चार दिन पानी में उबाल कर पी लो, पूरी जिंदगी आपको शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग, मोटापा, गठिया रोग और दिल से जुड़ी बीमारियां कभी नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चमत्कारिक चीज के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे और इस नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे। यदि आप इस चीज को हर रोज पानी में उबालकर इसमें दो चीजें मिलाकर पी लेते हैं, तब आपको पूरे जीवन में कभी भी इस शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, मोटापे, पेट के रोग और दिल से जुड़ी बीमारियों का खतरा नहीं रहेगा। ना ही आपके शरीर में कभी खून की कमी होगी और ना ही आपको पेट के रोग जैसे कब्ज, पेट में गैस, एसिडिटी की समस्या होगी और ना ही आपके खून में गंदगी आएगी। यानी कि आप हर तरह की बीमारी और हर तरह की रोग से बचे रहेंगे। आपके शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति बहुत अधिक बढ़ जाएगी। इतनी चमत्कारी है ये चीज। और दोस्तों, इस नुस्खे को अगर आप एक दिन अपने घर पर बनाकर लेते हैं तो इसकी जो कॉस्ट आएगी वो सिर्फ दो रुपए आएगी। यानी आप दो रुपए के अंदर अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बना सकते हैं और इन हजारों और लाखों रुपए की दवाइयां खाने से बचे रह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि ये चीज है क्या। दोस्तों, ये चीज कुछ और नहीं बल्कि आपकी रसोई में मौजूद एक मसाला है और उस मसाले का नाम है जीरा। दोस्तों, जीरा बहुत अधिक चमत्कारिक है और आपने भी आज की इस वीडियो को देखने से पहले इस जीरे के इतने चमत्कारिक फायदे ना तो कभी सुने होंगे और ना ही खुद जाने होंगे। दोस्तों, ये जीरा बहुत अधिक चमत्कारी है और आपके शरीर को हर तरह के रोग से बचा सकता है। बस आपको जानने की जरूरत है इसके सही प्रयोग की और सही यूज की, कि आपने इसका सही तरीके से प्रयोग करना कैसे है और इसका यूज करना कैसे है। दोस्तों, यदि आपको मोटापा है तो ये नुस्खा आपके मोटापे को मक्खन की तरह पिघला देगा और आप बिल्कुल स्लिम और फिट बन जाएंगे। यदि आपको pachan tantr से जुड़ा कोई भी रोग है तब भी ये नुस्खा आपके pachan tantr को मजबूत बना देगा और आपको pachan tantr से जुड़ा कोई भी विकार कभी नहीं होगा। ना आपको कभी डायरिया होगा, अपच होगी, पेट फूलने की समस्या होगी, पेट में गैस होगी, आपको ये बीमारियां कभी नहीं होंगी। यदि आपको सर्दी जुकाम या बुखार की परेशानी है तब भी ये नुस्खा एक चमत्कारी औषधि की तरह काम करता है, क्योंकि इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण ठंड से बचाने में मदद करते हैं। साथ ही आपके शरीर की immunity को बढ़ाकर संक्रमण से लड़ने में आपकी मदद करते हैं। ये आपके शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाएगा, जिससे कि आप हर तरह के वायरस से बचे रहेंगे और हर तरह की बीमारी से बचे रहेंगे। दोस्तों, ये आपके शरीर में खून की कमी को पूरा करेगा और ना सिर्फ आपके शरीर में खून की कमी को पूरा करेगा बल्कि आपके शरीर के खून को शुद्ध भी करेगा। और दोस्तों, यदि हमारे शरीर का खून पूरा है और हमारे शरीर का खून शुद्ध है, उसमें कोई गंदगी नहीं है, तो हम डेढ़ सौ तरह के रोगों से बच जाते हैं।
यानी कि ये आपको इतने सारे रोगों से बचा देगा। जोड़ों के दर्द की अचूक दवा है ये, आपके हड्डियों को मजबूत बनाकर आपको जोड़ों के दर्द से बचाता है। पेट के सभी रोगों का इलाज है। diabetes वाले मरीजों के लिए तो एक चमत्कारी है, क्योंकि उनके शुगर के लेवल को कंट्रोल करता है और उनको इस diabetes जैसी भयंकर बीमारी से बचाता है। तो कितना चमत्कारी है दोस्तों। आपके कोलेस्ट्रॉल को सही करता है, जिससे कि आपके शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता और आपको कभी heartblockage नहीं होती और ना ही आपको हार्ट अटैक आता है। ये ब्लड प्रेशर को सही करने का काम भी करता है। तो चले दोस्तों, आपको बताते हैं कि आपने इसका प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों, आपने करना क्या है कि सबसे पहले एक गिलास पानी को लेकर आग पर उबलने के लिए रख देना है। अब आपने इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है, जैसे कि ये हम डाल रहे हैं। अब आपने इसको तब तक उबालना है जब तक ये एक गिलास आपने पानी लिया था और वो उबल उबल कर आधा गिलास ना रह जाए। और जब यह पानी उबल उबल कर आधा गिलास रह जाए तब आपने इसको एक गिलास में डाल देना है। और एक गिलास में डालने के बाद आपने इसमें डालना है एक चम्मच apple cider vinegar, जैसे कि ये हम डाल रहे हैं। अब आपने इसमें अपने टेस्ट के लिए आधा चम्मच डालना है शहद। और दोस्तों, आपका ये नुस्खा रेडी है आपके शरीर को बहुत तरह के रोगों से बचाने के लिए, आपके शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बनाने के लिए। तो दोस्तों, आप इसका सेवन हर रोज सुबह खाली पेट करें और यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपका शरीर बहुत तरह के रोगों से बच जाएगा और आप हमेशा बिल्कुल स्वस्थ फील करेंगे, निरोगी बने रहेंगे। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और Subscribe बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।